Press the bell icon on the YouTube app and never
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Bharat is India पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट, एक इंटरेस्टिंग और एक दमदार वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे भारत की बेटी, हिंदुस्तानी शेरनी और सुप्रीम कोर्ट की दबंग वकील नाज़िया इलाही खान जी अपने अंदाज में करेंगी जिहादियों को और भारत पर रह रहे विरोधियों को एक्सपोज। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा, तो इसे अंत तक देखें और चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट, इंटरेस्टिंग और दमदार वीडियोस लाते रहें। जय हिंद, जय भारत।
मुसलमान खुद जो गलत काम करते हैं दूसरे मुसलमान उनको उनके खिलाफ नहीं खड़े होंगे तब तक ये चेंज नहीं आएगा। मैं यहाँ पर यही कहना चाह रहा था कि अगर जुबैर या उस जैसे और लोग आपके खिलाफ नाज़ेबा ज़बान इस्तेमाल करते हैं, आपको गाली बकते हैं, आपके खिलाफ बातें करते हैं, तो कोई और मुसलमान आकर उसका गिरबान क्यों नहीं पकड़ता कि तो वो हमारी बहन है, उसके खिलाफ तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई बोलने की? तो आपके साथ क्यों मुसलमान क्यों नहीं खड़े होते आपके साथ में? मैं देखता हूं कि हमारे कमेंट बुक में सारे के सारे जो है हमारे सनातनी भाई हैं, हिंदू भाई हैं जो आपके साथ स्टैंड करते हैं, तो वहां पर एक भी किसी मुसलमान का कमेंट्स मैंने आज तक नहीं देखा कि जिसने बोला हो कि हम नाज़िया इलाही खान जी के साथ हैं और हम उनके साथ खड़े हैं और इस जिहाद में आ, हम उनके साथ हैं। कोई भी उनके साथ अगर ऐसे बिहेव करने की कोशिश करेगा तो हम उसके खिलाफ एक्शन लेंगे। कोई एक मुसलमान का कमेंट में नहीं। तो इसकी वजह क्या है कि हम जब भी कोई गलत काम होता है उसके खिलाफ मुसलमान क्यों नहीं खड़ा होता?
देखिए, मुसलमान अगर मेरा सपोर्ट करेगा तब तो फिर वो बलात्कारियों का औजार काटने के लिए मेरे साथ ही आवाज में आवाज मिला देगा, तब तो फिर वो शिक्षा के बारे में बात करेगा, तब तो फिर वो बाजार तोड़ने की बात करेगा, तब तो फिर वो मदरसा खत्म करने की बात करेगा, तब तो फिर वो महिलाओं को, मुस्लिम महिलाओं को बराबर का हकदार और अधिकार देने की बात करेगा। तो मुसलमान मर्द का तो ईगो हर्ट हो जाएगा, बिल्कुल ईगो हर्ट हो जाएगा। अगर वो अगर वो मुझे सपोर्ट कर रहा है तो इसका मतलब है कि वो जितनी इडियोटिक रिचुअल्स है इस्लाम के, जितने भी क्रिमिनल रिचुअल्स हैं इस्लाम के, जितने भी शैतानी रिचुअल्स हैं इस्लाम के अंदर, जितने भी खूनखार रिचुअल्स हैं इस्लाम के अंदर, इसका मतलब है कि वो उसको उसको खत्म करने की बात कर रहा है। और मुसलमान मर्द ये तो कभी कर नहीं सकता है, कभी नहीं कर सकता है। अगर अगर इस्लामिक रिचुअल अगर खत्म खत्म किया जाए, जो जो गंद मचा रहा है, जो बहुत अश्लीलता मचा रहा है, तो इसका मतलब है कि चार बीवी भी नहीं रखना रख पाएगा। तो कौन मुसलमान मर्द अपना नुकसान करना चाहेगा? फिर वो बलात्कार भी नहीं कर पाएगा गैर धर्म की बेटियों का, तो फिर कौन अपना नुकसान करना चाहेगा? बिल्कुल नहीं नुकसान करना चाहेगा। देखिए, इस्लाम के हिसाब से औरतें जो हैं वो बिस्तर में ठरकबाजी पूरा करने का सामान है, that's it. और ये ये मजा कौन मुसलमान मर्द खत्म करना चाहेगा? कोई मजा कोई नहीं खत्म करना चाहेगा। और मुसलमान मर्द अपने आप को मर्द तभी समझता है जब वो औरतों को बेइज्जत करता है, जब वो औरतों को जलील करता है, जब वो औरतों को ट्रोल करता है, जब वो जब मुसलमान मर्द औरत को नीचा दिखाते हैं, तब वो अपने आप में मर्दानगी का एहसास करते हैं। अब आप सोचें, क्या एक बीवी रखने वाला मर्द नहीं होता है? क्यों इनको अपने आप को मर्द साबित करने के लिए चार बीवियां रखनी पड़ती हैं? क्यों? क्या अपने हम उम्र की लड़की से निकाह करने वाला मर्द नहीं होता है? क्यों इनको छह साल और नौ साल की बच्ची से शादी करके खुद को मर्द साबित करना पड़ता है? क्या डिग्निफाइड और क्वालिफाइड जिंदगी बिताने वाला मर्द नहीं होता है? लेकिन क्यों इनको अपने पैंट का जिप खोल करके गैर मजहब की लड़कियों को बलात्कार करना पड़ता है खुद को मर्द साबित करने के लिए? तो मुसलमान मर्द जब तक अश्लीलता का नंगा नाच नहीं करता है तब तक वो अपने आप को मर्द ही साबित नहीं कर पाता है। और मुझे तो हंसी आती है जब मुझे ट्वीट पर लोग ये सारी मर्द, मुसलमान मर्द आ, मुझे ट्रोल करते हैं या मुझे बेइज्जत करने की कोशिश करते हैं, तो मैं सोचती हूँ कि ये तो सीधा जन्नत जाएगा और इसको ये तो जरूर बहत्तर वर्जिन हूरें पाएगा और इस फुट की बहत्तर वर्जिन हूरों के साथ बड़ी अय्याशियां करेगा, बड़ी अय्याशियां करेगा। तो मुझे बुरा नहीं लगता है, मुझे बिल्कुल बुरा नहीं लगता है। इवन मैं मुझे अफसोस होता है ऐसे मुसलमान जैसे जुबैर है, नासिर खान है, आफ्ताब है, तो कादिर खान है, तो ऐसे ऐसे मुसलमान मर्दों पे मुझे अफसोस होता है कि ये जो जितने भी धर्म के ठेकेदार हैं, इन्होंने इनको क्या बना दिया है, इन्होंने इनको दल्ला बना दिया है, दल्ला बना दिया है। इन रॉ लैंग्वेज ये दलाल हैं, ये दल्ले हैं। क्योंकि औरत अगर कुछ स्टेप ले रही है शिक्षा के लिए, औरत कह रही है कि नहीं मुझे बराबरी का हक दो, एडुकेट होना चाहिए औरतों को, औरतों को पंख लगाकर उड़ना चाहिए, औरतों को बराबर बराबर मर्दों के बराबर खड़े होना चाहिए, तो इसमें अगर मुसलमान मर्द ट्रोल कर रहे हैं तो ये ओवैसी के, ये मदनी के दलाल ही हुए ना, बिल्कुल दलाल हुए, और क्या हुए?
हम्म, बिल्कुल। कोई एक मुसलमान भी है वैसे भारत के अंदर कोई इस तरह का लीडर, मुसलमान लीडर जिसने आपके हक में स्टेटमेंट दी हो, कोई एक सिंगल?
नहीं, मुफ्ती इलियास साहब बहुत अच्छे हैं, बहुत अच्छे हैं, क्योंकि वो कट्टर मुसलमान हैं और वो अल कुरान पर चलते हैं, किसी शरिया पर, किसी हदीस पर वो नहीं चलते हैं, तो वो बहुत अच्छे हैं।
अच्छा। हम्म। जिन्होंने मंदिर का विजिट किया था, राम मंदिर का विजिट किया था जिन्होंने, हम्म, उनके खिलाफ भी फतवा आ गया था फिर।
हाँ हाँ, एग्जैक्टली एग्जैक्टली। कश्मीर, हाँ, कश्मीर में ऐसे बहुत सारे मुफ्ती हैं जो मुझे बहुत सपोर्ट करते हैं, लेकिन आ, सामने अपफ्रंट में नहीं आ सकते हैं, लेकिन आ, हमेशा मुझे फोन करके बहुत सारी दुआएं देते हैं।
हम्म।
और कई बार तो कश्मीर में उन्होंने आ, मेरे लिए इस्तिखारा वगैरह भी किया है और काफी काफी नफिल रोजे भी रखे हैं कि तुम्हारी तुम्हारी जान बच जाए, बस हम लोग इतना ही चाहते हैं।
हम्म। अच्छा। हम्म।
तो ऐसे लोग हैं जो चाह रहे हैं कि जो रिफॉर्मेशन मैं लाने की कोशिश कर रही हूँ वो रिफॉर्म वो रिफॉर्म हो, मुसलमान बेटियों को उनका हक मिले। और जितने भी मुसलमान लड़के, मैं अभी भी यही दुआ करूंगी, रमजान का महीना है मुजफ्फर भाई, कि मुसलमान लड़कों के आ, को अकल आ जाए, अकल आ जाए।
जी।
ये बलात्कार करने से, ये गला रेतने से, ये छोटी छोटी बच्चियों का के का पजामा खोलने से, इसको इसको इस्लाम नहीं कहा जाता है या इसको कोई मजहब या रिलीजन नहीं कहा जाता है, इसको गंदगी और वहशी हरकत कहा जाता है। जिस तरह से जुबैर मुझे ट्रोल करता है या मेरे ऊपर अभद्र टिप्पणियां अपने लोगों से करवाता है ट्विटर एक्स पर, वो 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 कोई आ, मतलब डिग्निफाइड फैमिली का तो लहजा नहीं लगता है, बिल्कुल नहीं लगता है। आज मेरा बेटा तेरह साल का है, कल को वो बड़ा होकर के एक औरत को कहेगा चल रहे मुंह से गुटखा निकाल और बात कर, तो मैं मैं क्या सोचूंगी कि मैंने क्या परवरिश दी है अपने बेटे को, मैंने अपने बेटे को क्या क्या सिखाया है भाई।
हम्म। हम्म।
मुझे तो चुल्लू भर पानी में डूब के मैं सुसाइड कर लूंगी मुजफ्फर भाई, अगर मेरा बेटा कल को जवान होकर के किसी औरत को इस लहजे में बात करेगा तो मैं तो सुसाइड कर लूंगी। मैं तो सोचूंगी कि भाई ये ये शोहरत, ये सारी चीजें बेकार है, जब मैं अपने बेटे को ही तमीज नहीं सिखा पाई, तहजीब नहीं सिखा पाई। तो मैं उन माओ पे भी मुझे बहुत अफसोस आता है जिनके बच्चे ऐसे ऐसे लहजे का इस्तेमाल करते हैं, अरे अरे ये तो आर एस एस के साथ जा करके डैश डैश करवाती है, अरे ये इसका तो होंठ जो है वो दूसरी दूसरी चीजों की तरह है, अरे इसका शक्ल देखो, इसका शक्ल तो गाय के पिछाड़ की तरह है। तो ये सारे जो अल्फाज है, ये अल्फाज किसी अच्छे शरीफ खानदान के लड़के के लिए तो नहीं है। जितना इज्जत आबरू वाली एक बेटी का एक खानदान के लिए होना जरूरी है, उतना ही इज्जत बाआबरू एक खानदान के नाक के लिए एक बेटे का होना भी जरूरी है। तो मुझे बहुत तरस आता है उन माओं पर जिन माओं ने ऐसे मुसलमान लफंदरों को और बंदरों को पैदा किया है, जिनकी जुबान ये चीख चीख कर बताती है कि वो अच्छे घर खानदान के तो नहीं, बिल्कुल भी नहीं।
बिल्कुल।
मुसलमान बनने के चक्कर में मुसलमान मर्द दलाल बनकर रह गए हैं और कुछ भी नहीं बन पाए वो।
अब देखिए, हम कहते हैं कि हम मुसलमान हैं जी, हमने कलमा पढ़ा हुआ है, हमने जन्नत में जाना है, और उसका सर्टिफिकेट हम हमारे पास है। हम हर बंदे को कहते हैं कि ये अच्छा है, ये बुरा है, ये गलत है, ये फलान है, ये ढफलान है। तो इंसानियत कहाँ पर है? मैं ये सवाल है कि इंसानियत कहाँ पर है? अल्लाह पाक ने सबको इस दुनिया के अंदर पैदा किया है, तो एक इंसान है, सारे बराबर हैं। वो कोई किसी मजहब से ताल्लुक रखता है, कोई किसी मजहब से ताल्लुक रखता है, किसी का कुछ बिलीव है, किसी का कुछ बिलीव है। तो आप कौन होते हैं ये सारे मामला जो एक रब ने अपने पास या अल्लाह ने अपने पास जो इख्तियारात रखे हैं, आप उसमें इंटरफेयर करने वाले कौन है कि जी मैं फैसला करूं कि फलां बंदा ठीक है, फलां गलत है, ये जन्नत में जाएगा, ये दोज़ख में जाएगा, ये गलत है, ये सही है, इसका मुझे कोई हक नहीं है। मैं सबके साथ मेरा बराबर बर्ताव होना चाहिए और सबको एक ही नज़र से और अच्छे अखलाक के साथ मेरे ख्याल में पेश आना चाहिए। तो अब ये देखें ना कि हम जब यही चीज़ दूसरे मज़हब में देखते हैं, हिंदुइज्म में देखते हैं, सनातनी में देखते हैं, तो इसी चीज़ को वो फॉलो करते हैं। उनके लिए सारे के सारे बराबर हैं। इस दुनिया के अंदर जितने भी लोग आए हैं वो उनकी नज़र में बराबर हैं। लेकिन जब हम यही चीज़ किसी मुसलमान को देखते हैं तो वो अपनी एक खास ऐनक के साथ, खास नज़र के साथ पूरी दुनिया को देखता है कि जो कि मेरे ख्याल में मुनासिब नहीं है हमें।
आप देखिए सारे देशों से उनको बेइज्जत करके भगाया जा रहा है, इवन मुस्लिम ममालिक से भारत और pakistan के मुसलमानों को बेइज्जत करके भगाया जा रहा है।
जी।
बहुत सारे ऐसे मुस्लिम ममालिक हैं इंक्लूडिंग अरब, जो अपने आप को रिफॉर्म कर रहा है, जो आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा है, जो गंदी कुप्रथाओं को, जो बहुत अश्लील चीजों को अब साइड रख चुका है कि नहीं भाई हमें ये सारी चीजें फॉलो नहीं करनी है, हम एक अल्लाह को मानेंगे, एक रसूल को मानेंगे, बाकी चीजों से हमें कोई मतलब नहीं है, हम अपने देश को, अपने आप को हम रिफॉर्म करेंगे। वो तरक्की कर रहा है। लेकिन pakistan के मुसलमान देखिए आज भी मरे पड़े हैं, आज भी बर्बादी होते चले जा रहे हैं, और सेम है, सेम एकदम उसी रडार पर, उसी प्लेटफॉर्म पर भारत के मुसलमान खड़े हैं, क्योंकि ये अपने आप को अल्लाह का अशरफुल मखलूकात नहीं समझ रहे हैं, मोमिन और मोमिनात नहीं समझ रहे हैं, ये अल्लाह का स्लीपर सेल खुद को समझ रहे हैं।
दोस्तों आशा करता हूं कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह भारत की बेटी और हिंदुस्तानी शेरनी नाज़िया इलाही खान जी का दमदार और बेबाक रिएक्शन आपको काफी पसंद आया होगा, जहां पे आपने देखा नाज़िया खान जी ने pakistan से लेके मजहब के ठेकेदारों को धोके रख दिया। तो आशा करता हूं वीडियो आपको काफी पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं, हमें आपके कमेंट्स का इंतजार रहेगा। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट, इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहे। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी मजेदार और दमदार वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।